यंगिस्तान ने दी दक्षिण अफ्रीका को मात, अर्शदीप और आवेश के बाद Sudarshan का प्रदर्शन। पहले मैच में 22 साल के लड़के ने ठोक दी 50, विराट की जगह आए अय्यर ने भी किया धमाका। केएल राहुल का हर दांव हुआ हिट, गेंदबाजी और बल्लेबाजी में India number one. यंगिस्तान टीम इंडिया ऐसा जबरदस्त प्रदर्शन दिखाया बिना रोहित विराट के। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ उन्हीं के घर पर खेलने उतरी थी, नाजुक सफर था, लेकिन भारतीय जो युवा प्लेयर है उन्होंने हार नहीं मानी। भले दक्षिण अफ्रीका हो, उनके घर पर उन्हें पूरी टक्कर देने की तैयारी थी और शुरुआत भी जबरदस्त तरीके से हुई है। टीम में विराट कोहली नहीं थे, रोहित शर्मा नहीं थे, गिल नहीं थे, साथ में अगर बात करें हार्दिक पांड्या, जडेजा और इसके अलावा बुमराह, शमी जैसे धाकड़ खिलाड़ी नहीं थे जिन्होंने वर्ल्ड कप जिताने के लिए टीम इंडिया के दमखम दिखाया था। भले टीम इंडिया नहीं जीत पाई थी, लेकिन आज बिल्कुल नई टीम, कप्तान बिल्कुल नया, केएल राहुल की कप्तानी में टीम इंडिया उतरी। यहां पर कई सारे ऐसे प्लेयर थे जिन्होंने 10 मुकाबले भी नहीं खेले थे और यहां पर दमखम दिखाया, और ऐसा दमखम जिसे देखकर मजा आ जाए। बात करें अगर डेब्यू करने वाले sai sudharsan की, तो Sudarshan का ऐसा प्रदर्शन रहा कि हर कोई मुरीद हो गया। पहले मुकाबले में 50 ठोक दी। नंबर 3 पे बल्लेबाजी के लिए आए श्रेयस अय्यर ने यहां पर पचासा लगाया। इसके अलावा ऋतुराज गायकवाड़ थोड़ा फंसे, वरना उनका भी पचासा हो सकता था। लेकिन अगर उससे पहले बात करें शानदार गेंदबाजी की, तो अर्शदीप और आवेश जिस तरह की गेंदबाजी की उसका हर कोई मुरीद हो गया। किस तरह से मिली टीम इंडिया को जीत, देखते हैं छोटी सी रिपोर्ट में। johannesburg के न्यू wanderers stadium में दक्षिण अफ्रीका के कप्तान एडम मार्करम ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला किया। उनकी टीम मात्र 116 रनों पर सिमट गई। जवाब में टीम इंडिया ने 16.4 यानी सत्रहवें ओवर में ही 117 रन बनाकर यह मैच अपने नाम कर लिया। भारत के लिए डेब्यू करने वाले sai sudharsan ने नाबाद 55 रन बनाए। उन्होंने 43 गेंदों की पारी में 9 चौके लगाए। श्रेयस अय्यर ने 45 गेंद पर 52 रन बनाए, उन्होंने 6 चौके और एक छक्का लगाया। ऋतुराज गायकवाड़ 5 रन बनाकर आउट हुए। तिलक वर्मा 1 रन बनाकर नाबाद रहे। दक्षिण अफ्रीका के लिए वियान मुल्डर और फलक्वाहो को एक एक विकेट मिले। तो ये था मैच का हाल। और यहाँ पर अगर बात करें हीरो की, तो साउथ अफ्रीका की तरफ से फेलक्वाहो और साथ में जॉर्जिया ने अच्छा का दमखम दिखाया था, लेकिन भारत की तरफ से अर्शदीप, आवेश और sai sudharsan, श्रेयस अय्यर का भी नाम इसमें जोड़ लिया जाए तो ये वो चार हीरो थे जिन्होंने टीम इंडिया को चैंपियन बनाया। तो फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या ये इंग्लिस्तान टीम एक बार फिर से वो कारनामा करेगी जो 2017 में विराट कोहली की टीम ने किया था, यानी दक्षिण अफ्रीका को उनके घर में मात दी थी? तो फिलहाल अपनी बात कमेंट बॉक्स में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना, पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।